आप सब का स्वागा थे आज का क्लास से LKG का आज हम LKG में fun with letter पढ़ाएंगे LKG के बच्चे चलो फटाफट fun with letter one का बुक ओपन करो देखो मेरे बोर्ड पे तो ओपन हो गया है आपने भी ओपन कर लिया ना हाँ आज हम कौन सी पेज में पढ़ाएंगे देखो तो 10 नमबर पेज में पढ़ाएंगे चलो फटाफट 10 नमबर पेज ओपन करो आज हम उसमें D alphabet सिखेंगे ओके कीर्स देखो आपने ओपन कर लिया ना हाँ 10 नमबर पेज में D alphabet दिया है हमने तो पहला लेक्चर में A, B, C तो कम्पिट कर लिया था यह हमारा फर्स्ट alphabet है चलो हम स्टार्ट करते हैं इसको capital letter भी बोलते ही D आज हम सिखेंगे देखो मैंने यहाँ पे बोर्ड वर करने के लिए box बना लिया है मैं जैसे करती हूँ आपको वैसे करनी है कैसे देखो dotted line भी मैंने बना लिया है उसमें पहले हमको trace करनी है देखो ऐसे हमको दो step follow करना पड़ेगा यह है हमारा first step फिर हमारा यह हमारा second step यह हो गया न D D फर क्या है आपको तो पता है duck देखो फिर से देखाती हूँ आपको इसे आपको पहला step इसे standing line जैसे बना के second step में इसे हापको आप जैसे बनानी है यह हो गया D हमें दो step follow करना पड़ेगा first step हमारा एक standing line दूसरा step ऐसे cup बनाना पड़ेगा हाप circle जैसे ओके देखो यह हो गया न D हाँ D for duck duck कैसे करता है sound आपको पता ही quack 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 ऐसे ही करता है देखो मैं खाली बक्स पे दिखाती हूँ ऐसे standing line आपको first step पे बनानी है फिर आपको ऐसे ही ऐसे आपको standing line बना के ऐसे हाप कब बनानी है D for duck ऐसे ही आपको lawn भी करने ही बच्चो ऐसे ही आपको दो step बना लेते ही तो D हो गया हमारा हाँ D for doll doll आपको पता है ना वो जे doll कितना सुन्दर दिखता है ना आपके पास है ना ऐसे ही आपको करनी ही ओके बच्चो देखो ऐसे ही आपको पूरे box गॉम्पिट करना है उसमें dot दिया है को ऐसे ही गॉम्पिट करना है D for deer भी होता है deer यानी हीरन वो तो जंगल पे होता ही वो कितना सुन्दर होता है ना हाँ वो तेर से भागता है यह है हमारा alphabet D देखो 10 नमबर पेज में यह box मैंने जैसे गॉम्पिट किया आप भी वैसे गॉम्पिट कर देना है हम चलते हैं नेक्स्ट पेज पे यह तो हमारा CW था अभी हम HW पे चलते हैं अभी हमारा 11 नमबर पेज बे HW दिया है CW पे मैंने तो देखा लिया आपको आप मामा का हेल्प लेके दो स्टेप फोलो करके D लेख सकते हैं और HW पे आपको खुद लेखनी है उसमें डॉट तो दिया है ऐसे एक स्टैंडी लेन बना के ऐसे हाफ सरकल बना देनी हो गया D देखो उपर में एक पिक्चर दिया है राइड सेड में D for duck डॉक का एक बढ़िया से पिक्चर दिया है आप अपने हिसाब से कॉलर का क्रेन एक कलर लेके आप उसमें कलर कर सकते ही फिर आम नीचे चलते ही बॉक्स आपको पूरा करनी है HW पेज आपको करना है घर पे फिर नीचे में कुछ वार्ट्स दिया है उसमें क्या लिख्या है देखो तो find out and circle the letter D यह जो D लिखा है न जहां पे उसमें आपको identify करना है और उसमें circle बनानी है मैं वार्ट्स पर लेती हूँ bread, radio, h and hand, slide, card, and, salad, board यह सब में जहां पे यह D है आपको पहचानना है identify करके हमने तो box पुरा कर लिया है यह सही D जहां पे लिखा है आपको उसमें circle बनानी है यानि goal बनानी है ओके किर्स यह हमारा आज का हमारा पीडियot 10 और 11 नमबर पेज का complete हो गया थेंक यू जह सब देश较 लो खरता है